नमस्कार। आज हम बताने जा रहे हैं कि प्रकृति से हमें कैसे जुड़ना चाहिए, किस प्रकार से जुड़ना चाहिए कि ताकि हमारे बॉडी को ऑक्सीजन मिले। आज हम देवदार के जंगलों में हैं, जहाँ पर भी देवदार का पेड़ होता है वहाँ पे कभी सूखा नहीं पड़ता है। जहाँ बांस का भी पेड़ होता है वहाँ पर भी पानी का स्रोत बहुत होता है, कभी वहाँ पे सूखा अकाल नहीं पड़ता है। आज इसीलिए मैं इस जंगलों में, ये देखिए इस घने जंगलों के बीच हम उपस्थित हुए हैं ताकि आपको मैं ये दिखा सकूं देवदार के पेड़ और बांस के पेड़ जो हमें नमी देती है, जो हमें ठंडक प्रदान करती है। आप जब भी पहाड़ों पे जाएंगे तो आपको ये दिखाई देगा कि ये जितने भी देवदार होते हैं, जो बांस का पेड़ होता है, इनकी जो लंबाई, इनकी घनी वादियां देखकर ही मन मोहित हो जाता है कि अपने आप ही आपका ऑक्सीजन लेवल ठीक हो जाता है, आपके सारे रोग दूर भागते हैं। तो हमें कुछ नहीं, हम रोज तो आ नहीं सकते हैं, तो इसलिए हमें अपने किचन गार्डन में जरूर गमले और बागवानी, जरूर जड़ी बूटियों का भी लगाना चाहिए, ताकि आप उस बागवानी के अंदर आप योग करेंगे तो आपकी बीपी कंट्रोल होगी, आपके डायबिटीज भी कंट्रोल होंगे, आपके माइग्रेन और अवसाद होता है जो आपकी, आपके जो डिप्रेस होते हैं कि हमें बहुत ज़्यादा डिप्रेस होता है कि हमें कोई भी चीज़ अच्छी नहीं लगती है और हम चिंतित रहते हैं, हमेशा मायूस रहते हैं, ऐसे मुंह बनाकर, जैसे होता है कि कोई आपको दो चार झापड़ मारा हो, उस प्रकार से आपका फेस हो जाता है। तो हमें उन सब चीज़ों से बचना चाहिए कि हम कैसे, किस प्रकार से हम अपने आप को, अपने फेस पे हम उस दिन खुशी लाएं, प्रसन्नता के भाव लाएं। जरूरी नहीं है हर घर में कभी कुछ न कुछ होता ही रहता है, लेकिन हमें उसके साथ आगे बढ़ना चाहिए, हमें उसके साथ उन सब चीजों को लेकर नहीं चलना चाहिए। जो भी हुआ हुआ, जो आज की, आज के युग में हमें मौजूद है, हमें उसके साथ जीना चाहिए, उसका आनंद लेना चाहिए और सारी चीजों को छोड़ देना चाहिए। और कहते हैं लोग कि हमें ध्यान नहीं लगता है, तो आप ऐसी जगहों पे शांत वातावरण में आइए और ध्यान लगाइए और नकारात्मक चीजों से आप दूर भागिए, तो देखिए कैसे आपका ध्यान नहीं लगता है। आप चक्रों का ध्यान करें, सिर्फ आती हुई जाती हुई सांसों पे आप ध्यान करें, कुछ नहीं तो आप इस जंगल में जो देवदार बांस का जंगल है, हम कुछ भी नहीं कर रहे हैं, सिर्फ हम बॉडी को अपने ऐसे करें हैं, इस प्रकार से, ऐसे आकाश की तरफ देखिए और आनंद लीजिए प्रकृति का, इस प्रकार से।
और फिर एक्सहेल करिए, फिर इनहेल करिए, फिर एक्सहेल करिए और हैंड ऐसे करें, इनहेल और exhale, inhale exhale, inhale exhale. हमें इसमें ज्यादा ताकत नहीं लगती है, कुछ भी नहीं लगता है। आप घूमिए, टहलिए और इन सब चीजों को आप करें। आपका शोल्डर में दर्द है तो आप खड़े खड़े ऐसे करें, इस प्रकार से करें और यूं मूव दें। ऐसे देखिए, मेरा शोल्डर देखिए, ये है ऐसे, हैंड देखिए ऐसे, और इस प्रकार से हम मूव दे रहे हैं, सिर्फ मूव देना। Inhale exhale, inhale exhale, inhale exhale. जिस प्रकार चिड़िया चहचहाती हैं, गुनगुनाती हैं बागों में, इस जंगलों में, तो हमें भी उसी प्रकार से अपने बॉडी को देखिए, हम पंछी की तरह लेग में गैप देंगे और पंछी की तरफ one two three four five six seven eight nine ten, और लेग और हैंड को दोनों को मूव दे। फिर one two three four five six seven eight nine ten, पंछी की तरह बैठ जाइए। हमें पशु और पंछी की तरह अपने जीवन को हम व्यतीत करेंगे तभी हम सुखी रहेंगे। और फिर देखिए one two three four five six seven eight nine ten, ये हमें चिड़ियों के समान पंख लगा, आप सिर्फ फील करें, हमें पंख लगाकर उड़ना है, हंसते खेलते उड़ना है, कुछ नहीं, हम चल रहे हैं, हंसते खेलते उड़ रहे हैं। इस प्रकार से देखिए, ऐसे आप घूमिए और टहलिए। जितना आप घूमेंगे, टहलेंगे और साफ सुथरी जगहों पे शांत वातावरण में रहेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा अनुभव होगा। आपका जो ब्लड का सर्कुलेशन है वो अपने आप अच्छा होगा। जो आपकी बहत्तर हजार नाड़ियां हैं वो अपने आप स्वस्थ होंगी। आपको ये मेरा चैनल पसंद आया हो तो प्लीज आप इसे शेयर करें, सब्सक्राइब करें और लाइक करें और अपने मित्रों में और अपने रिश्तेदारों में आप इसे भेजें और जागरूक करें कि लोग योग करें, योग से जुड़ें और प्रकृति से जुड़ें और प्रकृति का वो आनंद उठाएं। आपको मेरा चैनल पसंद आया तो इसे प्लीज सब्सक्राइब, शेयर और लाइक करें। Thank you.